अरे कृष्णा तो अभी रिसेंट्ली उडान फेस्टिवल और्गनाइस किया गया इसकॉन पूने में शिशी राधा कुझ भी हारी मंदर में और करीब 500 से जादा यूथ आये इसके अंदर तो यह जो उडान फेस्टिवल है यह बहुत ही इंपॉर्टन फेस्टिवल है क्यों भला आज हम देखते हैं कि आज हमारा यूथ है यह भूत बनावा है क्यों यहां तो आचल कि यूथ को एडिक्शन है ड्रॉग्स की यहां फिर उसको एडिक्शन है मॉबाइल फोन्स की इल बल्दल से निकल सकें, उसके लिए ये उडान फेसिवल और्गनाईज किया गया था, कि हम ये स्टेंथ दे सकें, ये स्पिरिश्वल स्टेंथ दे सकें, ये कॉंटेंट दे सकें उनकी जीवन के अंदर, कि उडान भर सकें, जो लो क्लास एडिक्शन है, उससे उपर उठ सकें, और जो सफलता की उचाईया है, उनको छू सकें, तो इसने उडान फेसिवल और्गनाईज किया गया, ताकि बच्चों के अंदर वैल्यूज डाली जा सकें, आजकर देखें कहीं सारी educational courses हैं, लेकिन ये सारे educational courses बच्चों में skills जो डालते हैं, लेकिन attitude नहीं डालते हैं, सही attitude भला वो कैसे लाया जाए, तो ये value लेकर के आने के लिए, ये सही attitude लेकर के आने के लिए, लाइफ में ये उडान festival organize किया गया, आजकर बच्चे बड़ी-बड़ी किताब पढ़ते हैं, जैसे एक बड़ा सुन्दर, एक message हमने पढ़ा था, कि बच्चे आज जो मोटी-मोटी किताए पढ़ रहे हैं, कि समुन्दर जितना सिलेबस है, नदी जितना पढ़ पाते हैं, बाल्टी भर समझ में आता है, गिलास भर लिख पाते हैं, चुलू भर नमबर आते हैं, उसमें डूप के मर जाते हैं, तो इतने सारे skill मैंने अरज और आप देखिए, समाज में जितने भी evils हैं, उनकी पीछे एक ही कमी है, वो है values की कमी, अगर कोई drug addition करता है, तो उसमें value कमी है, जो मा अपने बच्चे को अनाथ आश्र में छोड़ आती है, तो उसमें value की कमी है, कि मेरे में ममता होने चाहिए, मैं अपने बच्चे को कह है, छोड़ दूँ, लेकिन समाज में आप देखिए, जितने भी evils हैं, उनकी पीछे एक ही कमी है, और वो है values की कमी, तो यह जो उडान festival है, यह specially organized किया गया था youth के लिए, ताकि youth में values डाले जा सके, सही values के साथ, सही attitude आता है, और जब सही attitude के साथ life में काम करते हैं, तो हम हमारे जो youth हैं, उनको punk देने के लिए, ताकि उड़ सके, from low class addiction, from low class taste, to higher taste, और जब यह higher taste एक बार मिल जाता है, तो जो low class taste है, low class habits है, यह अपने आप यह fade out हो जाती है, because अब तो उचा taste हमको लग गया है, तो इसलिए उडान festival का परपस था, higher taste देना, बच्चों को उठाना उनके attitude में, aptitude में, knowledge में, और life को एक बड़े broad minded perspective के साथ जीना, यह इस उडान festival का परपस था, और भवान शिशी रादा कुझ भिहारी की देया से, यह परपस मीट हुआ, तो जितने students से आए थे, बहुत ही खुश थे, बहुत ही inspired थे, और जिंदगी को एक नए उत्साह के स एक नए inspiration के साथ जीने के लिए तयार थे, तो ऐसे उडान festival हम लोग regularly करते भी रहेंगे, और हमारे request है कि आप बाकी यूद्स को inform करें, कि ऐसे उडान festival, इसकौन, पूने, शिशी रादा कुझ भिहारी मंदर में organize हो रहे हैं, आप सब को इसमें भाग लेना चाहिए, और इ this escape velocity of inspiration. और ये inspiration हमको मिलती है उडान festival में. So thank you very much for being there, all those students who participated और अग्ली बार जो आने वाले हैं, उनको अभी advance में invitation है, please do come and make your life like a blossoming flower with the fragrance of devotion and grace of God. Thank you very much. Hare Krishna.